Praise the Lord, hallelujah. प्रभु यीशु मसीह में मेरे सभी बहन भाइयों को जय मसीह की। आप सबका स्वागत है जीवित परमेश्वर की जीवित हजूरी में, जिसमें आने के बाद आप कभी भी सेम नहीं रहते। आज की इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचन को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। ये सामर्थ्य वचन परमेश्वर के दास प्रेरित ankur narula जी के द्वारा लिखे गए हैं। इन वचनों में पवित्र आत्मा के द्वारा गहरे भेदों को बताया गया है और हमारा ये विश्वास है कि जब आप इन पवित्र वचनों को सुनेंगे और इन पर मनन करेंगे तो आप परमेश्वर की आशीषों को अपने जीवन में ग्रहण करेंगे। तो पूरे विश्वास के साथ इन पवित्र वचनों को पूरा सुने और प्रार्थनाओं को रिसीव करें। आज का पवित्र वचन, परमेश्वर के दाहिने बैठने का मतलब। जैसा कि परमेश्वर के पवित्र वचन भजन संहिता 110 उसके एक वचन में लिखा है, मेरे प्रभु से यहोवा की वाणी ये है, तू मेरे दाहिने बैठ जब तक कि मैं तेरे शत्रुओं को तेरे चरणों की चौकी ना कर दूं। मेरे प्रियो, परमेश्वर ने कहा, तू मेरे दाहिने हाथ बैठ। इब्रानी भाषा में बैठने का मतलब यशब, और यशब का मतलब परमेश्वर के दाहिने हाथ में अपने आप को ठहरा लेना, स्थिर कर लेना, बांध लेना। ऐसा बांध लेना कि फिर आपके दिल में और कोई भी विकल्प नहीं है। आप ये नहीं सोच रहे हो अगर परमेश्वर काम नहीं करेगा या परमेश्वर ऐसा नहीं करेगा तो मैं यहाँ चला जाऊंगा या ये कर लूंगा। जब हम पवित्र वचन में पढ़ते हैं तो प्रभु यीशु मसीह ने दाहिने और बाएं का मतलब समझाया है। प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों से कहा, अंत के दिनों में मैं भेड़ों और बकरियों को अलग कर दूंगा। यानी परमेश्वर ने कहा, जो गलत लोग होंगे, जो शिक्षाओं पर नहीं चले, वचन को जानकर भी व्यभिचार किया, वचन को जानकर भी चोरी की है, वचन को जानकर भी उसके ऊपर मन लगाया, मैं उन बकरियों से जो दाहिने हाथ बैठी होंगी बाएं हाथ वाले लोगों से कहूंगा कि जाओ उस नरक के लिए जो तुम्हारे लिए तैयार किया गया है, और अपनी भेड़ों से जो दाहिने हाथ बैठी होंगी मैं उन दाहिने हाथ वाले लोगों से कहूंगा, जाओ उस स्वर्ग के लिए जो तुम्हारे लिए तैयार किया गया है। जब परमेश्वर दाहिने और बाएं जाने की बात करता है तो वह ये बात कह रहा है कि दाहिने हाथ बैठने का मतलब है कि आप परमेश्वर के दाहिने हाथ की ओर हैं, यानी जो कुछ भी परमेश्वर के वचन में लिखा है आप उसे पूरा करने के लिए तैयार हैं। चाहे आपको उसमें सुखी होना पड़े, चाहे आपको नुकसान सहना पड़े, चाहे आपको सताव सहना पड़े, चाहे आपको परिवार छोड़ना पड़े।
लेकिन आप परमेश्वर के दाहिने हाथ को कभी नहीं छोड़ेंगे। मेरे प्रियो, परमेश्वर ने क्यों कहा कि तू मेरे दाहिने हाथ स्थिर हो जाए? क्योंकि जब तक मैं तेरे शत्रुओं को तेरे चरणों की चौकी ना कर दूं। वो शत्रु आपकी बीमारी हो सकती है, वो शत्रु वह श्राप हो सकता है, पीढ़ियों से आपका पीछा करता है। जैसे आपकी नानी का तलाक हो चुका है, फिर आपकी मम्मी का भी तलाक हो चुका है, और आपकी जिंदगी में भी ये शराब पीछा कर रहा है। क्योंकि परमेश्वर ने कहा, अगर तू मेरे दाहिने हाथ स्थिर हो जाएगा। स्थिर होने का मतलब है कि सोचेंगे नहीं, आपका दिमाग दुचित्ता नहीं होगा कि मैं पवित्रताई में चलूं या मैं संसार के अनुसार चलूं, या मैं बपतिस्मा लूं या ना लूं। अगर ऐसा दिमाग आपका नहीं है तो आप स्थिर हो चुके हैं, और जो स्थिर हो चुका है उनकी बीमारी, उनका डर उनके पाँव के नीचे होगा। आमीन। पवित्र वचनों के अनुसार अंगीकार। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। परमेश्वर, मैं ये अंगीकार करती हूँ कि मैं अपने आप को आपके दाहिने हाथ में स्थिर करती हूँ कि अगर तू मुझे चंगा करे या ना करे, मैं तुझे ना छोड़ूंगी। प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थी नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। आज के इन पवित्र वचनों के पढ़े और सुने जाने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीषित करे। सबको जय मसीह की। God bless you all.